अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अपने चैनल HR4U में नए और लेटेस्ट वीडियो के साथ। एक पर एक वीडियो आपको मिलता जा रहा है, वो भी दमदार और जुगारू वीडियो जो कि आपके एजुकेशनल में काफ़ी सहायता कर रहा है और आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और लाइव क्लास जो मिल रहा है आपको, जो बच्चे लाइव नहीं आ पाते वो एक बजे दिन में, दोपहर में, संडे में लाइव क्लास और एवरी डे चार बजे जो है वो आपको शाम को लाइव क्लास मिलेगा। तो लाइव क्लास में ऑब्जेक्टिव क्लियर होता जा रहा है। और अगर अभी आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन दबा लेंगे ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और बस एक ही बात मैं कहूँगा कि वीडियो को पूरा देखेंगे, आपका फायदा होगा। और मैं जानता हूँ आप ना अपना नुकसान सह सकते हैं और ना अपने Hassan sir का नुकसान सह सकते हैं। तो आज हम क्या पढ़ाने वाले हैं आपको, Raushni Urdu का चैप्टर नंबर चार, जो कि बहुत मजेदार है। तीन चैप्टर तक मैं पढ़ा चुका हूं। नौल कहानी वाला चौथा चैप्टर है जिसका नाम है सूरज का घोड़ा, कन्नड़ कहानी है। तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि सर Raushni Urdu, Raushni Urdu. तो आप देखिए, अब आपको मैं Raushni Urdu पढ़ा रहा हूं, तो आपको एक बार में ना समझ में आए तो स्किप करके ना भागें, बल्कि आराम आराम से ठहर के देखिए, क्योंकि मैं पूरी कहानी को बताता हूं आपको। मैं ये पढ़ा नहीं रहा हूं, मैं ये समझा रहा हूं आपको ताकि आपको समझ में आ जाए और आप समझ रहे हैं कि पढ़ा नहीं है, Hassan sir समझा रहे हैं। तो आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं Raushni Urdu का जो सूरज का घोड़ा। ये कैसा नाम है, सूरज का घोड़ा? तो बड़ी मजेदार कहानी, इंटरेस्टेड कहानी इसका बताऊंगा मैं, जो कि कन्नड़ कहानी है। कैसा? किन्नर नहीं, कन्नड़ या कंटर हम कहते हैं। तो चौथा है सूरज का घोड़ा, कन्नड़ कहानी है। किस भाषा की? कन्नड़ कहानी है। इसके मुसन्निफ कौन है? You are अनंत मूर्ति, है ना। तो सूरज का घोड़ा के मुसन्निफ कौन है? तो you are अनंत मूर्ति। ये जो है कंटर भाषा में, ये जो you are अनंत मूर्ति है, तो सूरज का घोड़ा कहानी जो लिखा ये कंटर भाषा में लिखा था। अब हम जो आपको उर्दू में पढ़ा रहे हैं तो इसको उर्दू में ट्रांसलेट जो किया उसको हम मुतरजिम कहते हैं। तो किसने किया ट्रांसलेट? तो हैदर जाफरी सैयद ने। किसने किया? हैदर जाफरी सैयद ने जो है सूरज के घोड़ा को उर्दू जबान में कन्वर्ट किया, ट्रांसलेट किया। तो याद रहेगा आपको, सूरज के घोड़ा के लेखक कौन है, मुसन्निफ? तो you are अनंत मूर्ति। ये कैसी कहानी है? तो कंटर कहानी है। इसके मुतरजिम जिन्होंने उर्दू में ट्रांसलेट किया वो कौन है? तो हैदर जाफरी सैयद है। उसके बाद इसमें जो कहानी जो दी गई है उसमें मरकजी किरदार तो तीन लोगों का। मरकजी किरदार जो है वो वेंकट कृष्णा जोसई जोइसा है। क्या नाम है मरकजी किरदार सूरज के घोड़ा का? वेंकट कृष्णा जोइसा, ठीक है। दूसरा अनंत मूर्ति, मुसन्निफ जो है सूरज का घोड़ा के लेखक अनंत मूर्ति, वो भी इसमें शामिल है, अपना नाम किया। तीसरा शकुंतला है, जो शकुंतला वेंक्या वेंकट कृष्णा जोइसा की बीवी होती है और सुब्बा नाम है। ये क्या है आपका? सुब्बा जो है वो कृष्णा वेंकट कृष्णा जोइसा का बेटा और शकुंतला का बेटा होता है। तो ये किरदार आपको समझ में आ गया। अब हम कहानी बताते हैं कि इस चीज में, इस सूरज का घोड़ा जो है इसमें कहानी क्या है। देखिए अब ध्यान से समझेंगे कि ये जो है you are अनंत मूर्ति और वेंकट कृष्णा दोनों दोस्त होते हैं।
ये आप याद रखो, अनंत मूर्ति और वेंकट कृष्णा जोइसा जो होते हैं वो दोनों दोस्त होते हैं। ये अनंत मूर्ति उम्र में छोटे होते हैं और वेंकट कृष्णा जोइसा जो होते हैं वो उम्र में बड़े होते हैं। लेकिन जब दो स्कूल में पढ़ते हैं तो वेंकट कृष्णा जोइसा जो होता है वो उम्र में काफी बड़े होते हैं और क्लास में भी सीनियर होते हैं, और ये अनंत मूर्ति क्लास में जूनियर होते हैं। लेकिन वेंकट कृष्णा जोइसा जो होते हैं वो बार-बार फेल होने की वजह से अनंत मूर्ति के साथ हो जाते हैं। मतलब जैसे आप 12वीं में पढ़ रहे हो, आपका दोस्त 10वीं में है, तो आप 2 साल फेल हो गए तो अपने दोस्त के साथ हो गए ना, आपका दोस्त 12वीं में आ गया ना। इसी तरीके से वेंकट कृष्णा जोइसा जो होता है वो कई बार फेल होने की वजह से अनंत मूर्ति हालांकि उम्र में छोटे होते हैं, ये उम्र में बड़े और क्लास में बड़े होते हैं, लेकिन दोनों दोस्त जो होते हैं वो दोनों एक साथ क्लास में पढ़ने लगते हैं, ठीक है। तो याद रखना ये दोनों दोस्त होते हैं। जब क्लास खत्म होता है, जब दोनों का क्लास जैसे आपका 10th खत्म होगा, 12th खत्म होगा, तो उसके बाद जो होता है ये अनंत मूर्ति जो होते हैं वो एक मुसन्निफ और राइटर बन जाते हैं, जो कि किताब लिखा, सूरज का घोड़ा कहानी लिखा। और इनके जो दोस्त हैं जो पढ़ने में कमजोर थे, पढ़ते नहीं थे, वो क्या बने? तो आपको लग रहा होगा कि वो महान बने, जी नहीं। आपने पहले सुना कि ये पढ़ते लिखते नहीं थे, बार बार फेल हो गए, तो बार बार फेल होने की वजह से इनका पेशा क्या होता है, ये मालिश करने वाले बन जाते हैं, यानी बॉडी मसाज करने वाले, चंपी करने वाले, बम अगर बम के चंपी करो जम के, तो ये चंपी करने वाले बन जाते हैं। ये फिर मतलब कि भूत ऊत झाड़ने वाले बन जाते हैं, यानी बहुत सारा ज्ञान, जड़ी बूटी, यानी कि कौन सी दवा से किस इलाज होगा, कौन सी पत्ती खाने से क्या होगा, पेट की दर्द के लिए कौन सी पत्ती, कौन सा इलाज होगा, तो यानी इन सब चीज़ों को ये वेंकट कृष्ण जोइसा जो है ये अपनाते हैं। तो आपको पता चल गया ना कि पढ़ने लिखने के बाद अनंत मूर्ति मुसन्निफ बने, और ये जो वेंकट कृष्ण जोइसा है वो मालिश करने वाले, भूत झाड़ने वाले हैं, वो आप उसके बाद हकीमगिरी करने लगे, ये वो दिस इस तरीके का काम करने लगे। इस कहानी में यही अनंत मूर्ति अपने दोस्त वेंकट कृष्णा जोइसा की कहानी बताया है। इस कहानी को पढ़ा, मैं जो खुद पढ़ा हूं ना, बहुत मेहनत लगा है। 30 पेज की कहानी है ये, इतनी लंबी कहानी है, आपको पढ़ा रहा हूं मैंने 30 पेज पहले मैंने खुद पढ़ा है, फिर एक्सप्लेन कर रहा हूं आपको। आपको 30 पेज की कहानी को मैं मिनटों में समझा दूंगा, तो आपका मेहनत, मेरा मेहनत ज़ाया नहीं होना चाहिए, वीडियो पूरा देखोगे। तो यहां पर क्या होता है कि ये इनका जो होता है ना वेंकट कृष्णा जोइसा, ये जो होते हैं वो अलग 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 पेशा करने लगते हैं, ठीक है। तो वेंकट कृष्णा जोइसा के बारे में यहाँ बता दिया गया और अनंत मूर्ति के बारे में बता दिया गया। ये दोनों दोस्त थे, ये बात याद रखिएगा आपको। तो इन इन दोनों की दोस्ती पेशा के बारे में बता, अनंत मूर्ति जो होते हैं दोनों अपने एजुकेशन से यानी अलग होते हैं, तो दोनों का पेशा वेंकट कृष्णा तो तेल मालिश करने वाले बन जाते हैं और ये एक लेखक मुसन्निफ बन जाते हैं। एक दिन अनंत मूर्ति जो है वो अपने दोस्त वेंकट कृष्णा के घर जाने का सोचते हैं, तो वो जाते हैं वेंकट कृष्णा जोइसा के घर जाने लगते हैं। तो जब अनंत मूर्ति जाते ही रहते हैं ना, तो वेंकट कृष्णा जोइसा जो है रास्ते में ही इनको मिल जाते हैं। अब सोचो बचपन के क्लासमेट थे और बहुत ज़माने के बाद मिले, पहचान तो हो गए एक दूसरे को, यार तुम तो रास्ते में मिल गए। और फिर दोनों की खुशी का क्या ठिकाना, जब दो दोस्त मिलते हैं तो मज़ा आ जाता है। और फिर वहां पर वो क्या करते हैं कि वेंकट कृष्णा जोइसा जो होते हैं अपने अपने दोस्त के अनंत मूर्ति को, कि हाँ अनंत मूर्ति को क्या है कि आप रास्ते से जो घर ले जाते हैं बाजार से तो दिखाते हैं, ये देखो ये पत्ती इसमें काम आती है, ये पुदीना की पत्ती खाएंगे तो पेट में दर्द नहीं होगा, ये नीम की पत्ती खाएंगे तो दांत में नहीं दर्द होगा। इस तरीके से पूरा बाजार दिखाते उखाते अपने घर लेकर के जो होते हैं वो वेंकट कृष्णा जोइसा अनंत मूर्ति को अपने घर लेकर के जाते हैं। अपने घर लेकर के जाते हैं तो अपनी पत्नी शकुंतला, ये वेंकट कृष्णा की पत्नी थी शकुंतला, उनको कहती है कि मेरे दोस्त हैं, है ना, अनंत मूर्ति। तो शकुंतला जो होती है वो अनंत मूर्ति की उस तरीके से इज्जत नहीं करते जिस तरीके की इज्जत होनी चाहिए, और वो हल्के में ले लेती है कि दोस्त होगा तो तुम्हारा होगा, अपनी जगह का दोस्त होगा। और फिर क्या होता है कि ये वेंकट कृष्ण जोइसा को पता चल जाता है कि इज्जत नहीं कर, लेकिन अनंत मूर्ति जो है उस तरीके का ही नहीं करता कि चलो कोई बात नहीं है, नहीं किया इज्जत तो हमारी कोई बात नहीं है। और इस तरीके से दोनों जो है वो खाते होते हैं और खा पी करके दोनों आराम करते हैं और सो जाते हैं, ठीक है। इस तरीके से अपने दोस्त ने मिला। और जब शाम होती है ना, शाम होती है तो अनंत मूर्ति को वेंकट कृष्णा कहते हैं अपने दोस्त अनंत मूर्ति को कि चलो मैं तुम्हें एक चीज दिखाता हूँ, एक आदमी से मिलाता हूँ। तो फिर वहां से खान मतलब शाम को जो है वो लेकर के जाते हैं। तो वेंकट कृष्णा जोइसा जो है अनंत मूर्ति को एक झोपड़ी के पास लेकर के जाते हैं और झोपड़ी का गेट ठकठकाते हैं, मतलब कि मड़ैया का जो होता है वो चचड़ी को हिलाते हैं तो अंदर से एक आदमी आवाज़ देता कहता है आओ अंदर जाते हैं। तो वेंकट कृष्णा जोइसा अपने दोस्त अनंत मूर्ति को लेकर के अंदर जाते हैं तो देखते हैं वहाँ एक बूढ़ा रहता है, एक बूढ़े आदमी वहाँ पर रहते हैं। ये दोनों अंदर जाते हैं तो ये अनंत मूर्ति को वेंकट कृष्णा जोइसा कहते हैं कि ये वो बूढ़ा आदमी है जिसका इस दुनिया में कोई नहीं है, इसलिए मैंने इसे एक झोपड़ी दे दी है और खाने पीने का इंतजाम करा दिया और मैं इसकी देखभाल करता हूँ, इनकी ज़रूरियात को पूरा करता हूँ। तो <clears throat> आप सोचिए <clears throat> Venkat Krishna की ये बात सुन करके सुन करके अनंत मूर्ति को बड़ी खुशी होती है कि यार मेरा दोस्त कितना अच्छा है, है ना, हर जगह इसी की तारीफ। अनंत मूर्ति हम पूरे किताबों में वेंकट कृष्णा जोइसा की तारीफ की है। ये अनंत मूर्ति कहते हैं कि वेंकट कृष्णा कितना अच्छा आदमी है, जो कि ऐसे तो अच्छा था ही, लेकिन ऐसे भी जो है आदमी की सेवा करता है, एक बूढ़े लोगों की, बूढ़े आदमी की सेवा करता है, बहुत खुश होता है। और 28 पेजों में, लगभग पूरे पेजों में अपने दोस्त की अनंत मूर्ति ने अपने दोस्त वेंकट कृष्णा की ही तारीफ की है। उसके बाद क्या होता है कि देखता है, देखने उखने के बाद जो होता है दोनों शाम को बूढ़ा के घर से आते हैं और अपने घर खाओगे खाना वाना खा के दोनों आदमी सो जाते हैं। जब सुबह होती है तो अचानक से पूरे गांव में हल्ला हो जाता है, अचानक से पूरे गांव में हल्ला होता है। जब शोर मचता है तो पता चलता है कि वेंकट कृष्णा जोइसा का बेटा सुब्बा, वेंकट कृष्णा जोइसा का बेटा होता है सुब्बा, ये सुब्बा नाम होता है, शकुंतला का भी बेटा होता है, क्योंकि वेंकट कृष्णा जोइसा की पत्नी शकुंतला, शकुंतला वेंकट कृष्णा का बेटा सुब्बा। तो पूरे गांव में हल्ला होता है कि वेंकट कृष्णा जोइसा का बेटा जो था सुब्बा, वो अपनी माँ का जेवर लेके भाग गया।
और पूरे गांव में हल्ला हो जाता है, माँ का जेवर लेके, हाथ का हो चाहे मांग का हो, छौक हो, नाक कान गले उले, पता नहीं औरत सबको कितना जेवर होता है, सोने का, चांदी का, तो पीतल का, लोहा का, फलाना डिम का, बहुत ही जेवर होता है। जो भी होता है, हाथ पैर मुंह कमर कपाड़ उपाड़, जितना जेवर नल्ली उल्ली का होता है सब जेवर लेके भाग जाता है। अब पूरे गांव में इस बात का हल्ला हो जाता है। अब ये बात वेंकट कृष्णा जोइसा को पता चलती है और फिर वहां पर उसका दोस्त भी अनंत मूर्ति होता है, तो शर्मिंदगी महसूस होती है कि यार बताओ दुनिया क्या कहेगा, बेटा खुद माँ का जेवर लेके भाग गया, तो उनको बड़ा एहसास होता है। तो ये वेंकट कृष्णा जोइसा जो है वो एक मरैया के पास चले जाते हैं, झोपड़ी होता है वहां पर जा करके, और ऐसे इस तरीके से छिप करके ऐसे कि एकदम उदास खड़े रहते हैं, कुछ करते रहते हैं। तो अनंत मूर्ति को बड़ा दुख होता है, सोचते हैं कि यार मेरा दोस्त है वहां पर परेशान है, इसको एहसास हो रहा होगा कि मतलब बेटा चला गया है, जेवर लेके भाग गया, तो लोग क्या सोच रहे होंगे। ये अनंत मूर्ति उसके पास जाते हैं, देखते हैं कि चलो अब पछतावा हो रहा है इस बेचारे को बेटे पर। जब अनंत मूर्ति वेंकट कृष्णा जोइसा के पास जाते हैं तो वो क्या देखते हैं कि जब जाते हैं तो वो देखते हैं कि एक झिंगुर टाइप का कीड़ा, इस टाइप का कीड़ा होता है, है ना, टिड्डा, जिसको देशज में हम लोगों ने देखा है, जो हरा ग्रीन कलर का होता है, इसलिए मैं डिस्प्ले पे दे देते, देखो ये कीड़ा होता है, जिसको अल्लाह का गोरा कहते हैं, जिसको हम ग्रास हॉपर के नाम से जाते हैं, जिसको टिड्डा, झिंगुर, पता नहीं क्या क्या नाम से जानते हैं। तो वो इसको देखते रहते हैं, इसी का नाम होता है, है ना। जब अनंत मूर्ति वेंकट कृष्णा के पास जाते हैं, नजदीक देखते हैं, तो वेंकट कृष्णा जोइसा जो है ना एक सूरज के घोड़ा को देखते रहते हैं। कौन? अब देखो ये सूरज का घोड़ा, समझ में आया? यही सूरज का घोड़ा कहानी का नाम है। वेंकट कृष्णा जोइसा इस तरीके से ऐसे छिपे होते हैं और इस तरीके से ऐसे इस टिड्डा को जो है ना, सूरज के घोड़ा को देखने लगते हैं, वो परेशान रहते हैं। और जब ये जाते हैं तो इसी को जो है ना, आप जान, जानते होंगे टिड्डा कहते हैं इसको, लोकस्ट भी या फिर ग्रास हॉपर के नाम से जानते हैं, बहुत सारा है इसको। वो यू कौन वेंकट कृष्णा जोइसा इस तरीके से मुंडी घुमा करके देखते रहते हैं और के अनंत मूर्ति जब वहां पर जाते हैं तो देखते हैं कि वेंकट कृष्णा जोइसा उस सूरज के घोड़ा को देख रहा है और परेशान है, सदमे में है और झोपड़ी के पास। और यहीं पर यह कहानी खत्म हो जाती है। इसी को सूरज का घोड़ा कहा गया है और इसी की वजह से इसका नाम सूरज का घोड़ा कहानी का रखा गया। ये ऐसी कहानी क्यों है? क्योंकि ये कंटर भाषा में है, इसको उर्दू में लाया गया है और यहीं पर आपकी कहानी हो जाती है खत्म। तीस पेज की कहानी में देखो क्या था, कुछ था बताओ? खोदा पहाड़ निकला चूहा, वो भी मरा हुआ, मतलब कुछ है? ये था पूरी कहानी का निचोड़, मैंने आपको बता दिया यही से ऑब्जेक्टिव। तो ऑब्जेक्टिव ये बस ये इतना ही होगा, ऑब्जेक्टिव में और कुछ नहीं होगा। तो आप लोगों का प्यार मिलता रहता है, आप लोगों का कमेंट रहता है कि सर रोशनी पढ़ाइए, तो मैं आपको रोशनी पढ़ाता जा रहा हूँ एक एक चैप्टर करके। बारह चैप्टर है अभी जो हम पढ़ रहे हैं, चौथा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, नेक्स्ट पांचवा, ये सब अफसाना पढ़ रहे हैं अभी हम।
और आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में पूछेंगे कि सर ये समझ में नहीं आया, ये प्रॉब्लम है, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपका नाम लेकर के आपके टॉपिक को बताऊंगा कि फलाने ने पूछा था, फलाने बच्चे ने ऐसा, तो मैं ऐसा करूंगा। तो चलिए, वीडियो को अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे, नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे, व्हाट्सअप के टोटल ग्रुप में शेयर कर देंगे। तो दीजिए अपने Hassan sir को इजाज़त, मिलते हैं हम इसी हंसी खुशी और मस्ती के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।